सभी किसान साथियों को हमारा नमस्कार। किसान भाइयों, आप सभी का हमारे YouTube channel Awadh live kheti में बहुत बहुत स्वागत है। किसान भाइयों, जैसे कि मेरे साथ राहुल भाई हैं और आज इनके साथ एक नई वीडियो हम आपके लिए लेकर आए हैं। किसान भाइयों, आपकी फसलें हैं, जो भी फसलें लगाते हैं, वेजिटेबल की फसलें हो गई, धान हो गया, गेहूं हो गया, गन्ना हो गया, आज के टाइम में आवारा पशु जो घूम रहे हैं वो बहुत ही बड़ी क्रिटिकल समस्या उत्पन्न कर रहे हैं और हमारी फसलों में घुसते हैं और पूरी फसल को नष्ट कर देते हैं। अगर आप एक एकड़ की फसल करते हैं और अगर उसमें आपका पचास हज़ार रुपये की लागत आई है तो वो चंद वन मिनट में आपकी पूरी फसल ख़त्म कर देते हैं। तो किसान भाइयों, उसी के बचाव के लिए आज हम राहुल भाई से जानकारी लेंगे और राहुल भाई ने क्या उपाय किया है, इनका जो खेत है ये एक एकड़ से ज़्यादा है, इन्होंने लगा के रखा है, क्या रिस्पांस देखने को मिल रहा है, इन्हीं से हम जानेंगे। तो किसान भाइयों, वीडियो को शुरू करें इससे पहले जो चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसी के साथ घंटी के बटन को दबा लें ताकि मेरी नई अपडेट जो भी वीडियो आए वो आपको मिल सके। किसान भाइयों, हम अब राहुल भाई से बात करते हैं। हमारे किसान भाइयों को थोड़ा सा आप अपना एक छोटा सा परिचय दे दीजिए।
मेरा नाम राहुल कुमार चौरसिया, ग्राम देवनपारा, पुलिस सुखा, पोस्ट ऑफिस तिकन, जनपद अयोध्या से।
जनपद अयोध्या से आप बिलोंग करते हैं। जैसे कि मैं आपके इस खेत में देख पा रहा हूँ, पूरा आपने जाली लगा के रख दिया है। इस जाली के बारे में थोड़ा हमारे किसान भाइयों को सजेशन दीजिए, क्या सिस्टम है इसका?
जाली लगाने से सर हमारा बहुत फ़ायदा है।
जी।
फ़ायदा का मतलब ये हुआ कि हम कोनो भी इसमें फसल लगाते हैं, एक भी दिन अगर बछवा हल गया, लील गया हल गया, कोई भी जानवर हल गया तो हमारा सौ पेड़ अगर खा लेता, मान लो गोभी ही खा लिए तो दस रुपया बिका तो हमारा दस रुपया के हिसाब से सौ पेड़ का एक हज़ार का नुकसान हुआ।
जी। हम्म हम्म। हम्म। ये एक हज़ार का नुकसान हो गया।
इसी के सोच के हमने ये यूट्यूब पे हमने देखा, ये नेट वाला जाली, लोहे का जाल, तो हमने सोचा ये लगा देते हैं तो हमारा भी बचत है और साथ में जानवरों को भी बचत है।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
जानवर का ये बचत है, हम तो खुद लगाए हैं, जैसे हमें कोई नुकसान नहीं, वैसे जानवर को इसमें कोई नुकसान नहीं है, उनको कोनो भी क्षतिग्रस्त नहीं है।
हम्म। अच्छा। अच्छा, मतलब इसमें जानवर आ नहीं पाएंगे। जाली की क्वालिटी भी है, लोहा वगैरह भी सिस्टम इसका अच्छा होता है।
हाँ, ये आठ गेज का तार है, पिलास से कट नहीं सकता है ये।
अच्छा, पिलास से कोई कट नहीं सकता है।
हाँ,
अच्छा, जैसे देख पा रहा हूँ मैं, आपने इसमें एंगल भी लगाया और नीचे ढलाई भी करवाई, क्या कैसे इसको किया, क्या सिस्टम बनाया?
ये हमारा इंगल जो है डेढ़ इंची इंगल है, हमने इसको ज़मीन में दो फीट गाड़ा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये हमारा दस फुट का इंगल है। और जाली का ऊंचान जो है ये पाँच फीट है और एक इंगल से दूसरा इंगल का जो दूरी है दस फीट पे है।
अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म। जी। पहले आप अपनी फसलों में नहीं लगाए थे तो आवारा पशु हैं, बहुत नुकसान करते थे, अभी आपका कोई दिक्कत नहीं होती है।
जी सर। नहीं।
क्या इसके ऊपर से भी पशु कूद जाते हैं लीलगा उलगा?
नहीं सर, ये दो साल हो गया, आज तक इसमें कोई भी जानवर नहीं हला, यहाँ तक कि कुत्ता भी नहीं हल पावत।
हाँ। अच्छा, इसमें कुत्ता भी नहीं जा सकता है।
नहीं,
जी, आप खुद हलने वलने के लिए क्या उपाय बना, आपने गेट वगैरह भी बना रखा?
गेट इसमें सर लगा हुआ है हलने के लिए।
अच्छा, इसमें गेट माध्यम से आप घुसते हैं और इसमें ट्रैक्टर वगैरह भी गेट के माध्यम से आता है?
जी सर।
अच्छा, गेट के माध्यम से आता है, जुताई करके अपने आप यहाँ से निकाल देते हैं।
हाँ, इसमें ताला लगा दिन जात है।
जी।
तो आप झटका मशीन एक तरफ रखें और एक तरफ जाली को रखें तो क्या आप प्रेफर करना चाहेंगे, जाली बेटर है या झटका मशीन बेटर है?
नहीं, जाली ज़्यादा बेटर है।
हम्म।
इसमें सबसे अच्छा है कि हमें जानवर को कोई नुकसान नहीं होता है।
जी।
जैसे हमारे जीव है, ऐसे जानवर के भी जीव हैं।
जी। तो ये ये जाली जो है ये काफ़ी अच्छी रहेगी।
तो हाँ।
अच्छा, अगर मैं बात करूं तो इसमें पूरे में जाली अगर हमारा कोई किसान है वो अपना लगवाना चाहता है, कितनी लागत आ जाएगी उसकी लगभग?
ये सर हमारा सात बीघा का चक है।
जी।
इसमें हमने दो साल पहले लगाया हुआ था, तब इसमें हमारा दो लाख रुपए खर्चा लगा था, सारा खर्चा।
जी। अच्छा, तब के टाइम पे टोटल टोटल दो लाख का इसमें ओवरऑल ओवरऑल कास्ट आई थी।
हाँ।
जब से दो लाख आप लगाए होंगे तो आपकी बचत भी काफ़ी, क्योंकि पहले आपके जानवर जो थे बहुत नष्ट कर रहे होंगे फसलों को।
जी सर।
तो हमारे किसान भाइयों को क्या सजेशन देना चाहेंगे इसके बारे में?
हम तो सर यही कहेंगे, जैसे हम लोहे के जाल लगाए हुए हैं, ऐसे जाल लगाएं और उसके साथ में ये हम यही सलाह देंगे एंगल लगाएं।
हम्म।
एंगल लगाने से क्या फ़ायदा है, आज हम जैसे कि हम अड़तालीस रुपये में एंगल लिए हुए थे और इसको दो साल पहले लिए हुए थे।
हम्म। हम्म। जी।
अब आज का अगर एंगल के दाम हम देखते हैं तो दुकान पर इसका रोड रेट जो है बहत्तर रुपये चौहत्तर रुपये थोक रेट है और ये कबाड़ के भाव चालीस रुपये बयालीस रुपये बिक रहा है।
जी। जी।
तो हमारा अड़तालीस रुपये में रहा, चालीस बयालीस रुपये बिक रहा है।
हम्म। हम्म।
तो आज के हिसाब से देख रहे हैं तो हमारा मान चलिए चालीस के हिसाब से आठ रुपया नुकसान हो रहा है।
जी।
लेकिन जब हम इसको बेचेंगे तो हमारे जितना का लिया था उतना दाम ये देगा।
जी। हम्म। जी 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 जी।
और इकहत्तर रुपया ये तार था और कम से कम ये बीस साल तो चलेगा ही।
हम्म। जी।
अगर हम बीस साल का अगर सात बीघा खर्चा देखते हैं तो हमारा नुकसान नहीं है।
जी। जी।
वो जाल और एंगल जितना का लगाए थे कबाड़ के भाव बेचेंगे उतना ही मिलेगा और साथ में हमारा फसल भी बचा है।
हम्म। हम्म। जी। जी। और जैसे मैं देख पा रहा हूँ ये लोहा होता है एल्युमिनियम होता है, क्या होता है?
ये लोहा लोहा है सर।
जंग वगैरह की कोई समस्या तो नहीं आती? जंग
नहीं सर, अभी तो इसमें जंग नहीं दिखाई रहा है, जो कहीं इसे दिखा रहा है बस।
अच्छा, जंग वगैरह की कोई समस्या नहीं। तो किसान भाइयों, जैसा कि राहुल भाई ने इसके बारे में काफ़ी अच्छी जानकारी दी और काफ़ी अच्छा सिस्टम है, आप अपने खेतों में लगाकर इन आवारा पशुओं पशुओं से अपनी फसल को बचा सकते हैं, क्योंकि ये अगर खेत में घुसते हैं बहुत नुकसान पहुंचा देते हैं और आपका काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाता है। किसान भाइयों, झटका मशीन की जगह पे आप इसे लगाएं और काफ़ी सालों तक चलने वाला, इससे आपके खेत की एक खूबसूरती भी निकल के सामने आती है, देखने में भी बहुत अच्छा लगता है खेत। तो किसान भाइयों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट सेक्शन में मुझे जाकर बताएं कि वीडियो कैसा है। किसान भाइयों, फिर से मिलेंगे दोबारा से एक बार नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।